अगर आप कभी श्रीलंका जाएँगे तो आपको दो ऐसे पुख्ता सबूत मिलेंगे जिससे साबित हो जाएगा ramayan का अस्तित्व। अशोक वाटिका जिस पेड़ के नीचे सीता माँ बैठा करती थी, पूरे समय, जितने समय तक वो रावण की कैद में थी, वो वाटिका, वो पेड़ अभी भी वहाँ पर मौजूद है। हनुमान जी ने अपनी पूंछ में आग लगाकर पूरी लंका को जलाकर भस्म कर दिया था। श्रीलंका में एक हिस्सा है जहाँ पर आज भी काली मिट्टी पाई जाती है, काली मिट्टी। और वैज्ञानिकों का, साइंटिस्ट का कहना है ये काली मिट्टी की वजह है। कई साल पहले, कई सौ साल पहले यहाँ पर भयंकर आग लगी थी। और वो आग क्यों लगी थी ये हम सब जानते हैं। जय श्री राम। हम सभी जानते हैं कि जब रावण ने सीता माँ का हरण किया था तो जटायु ने उनकी राह रोकी थी। जटायु ने कुछ देर तक रावण को रोक दिया था और रावण पर भारी भी पड़ रहे थे। पर अंत में रावण ने क्रोध में आकर अपनी शक्तियों का इस्तेमाल करके जटायु जी को मौत के घाट उतार दिया। जटायु जी जहाँ पर गिरे थे, वो स्थान आज भी मौजूद है। कहने का तात्पर्य है, कहने का मतलब है, आज उस स्थान पर एक मंदिर है, जिसे हम कहते हैं लिपाक्षी टेंपल, यानी कि लिपाक्षी मंदिर। उस मंदिर में अगर आप जाएँगे तो आपको कुछ ऐसे चित्र दिखेंगे, कुछ ऐसे प्रमाण दिखेंगे, जिससे बात साबित हो जाती है कि वाकई में उसी स्थान पर जटायु जी और रावण का युद्ध हुआ था और जटायु जी वहीं पर सीता माँ को बचाने के लिए वीर गति को प्राप्त हुए थे। जय श्री राम। हम सभी जानते हैं कि महाभारत में सबसे बलशाली भीम के अंदर हज़ार हाथियों का बल था। वो बल आया कहाँ से था? बचपन में दुर्योधन ने भीम को विष खिलाकर खीर में मिलाकर समुद्र में धकेल दिया था। वहाँ पर कई विषैले नागों ने भीम को डसा, लेकिन उससे भीम का फ़ायदा हुआ। विष ने विष को काटा और भीम की जान बच गई। भीम की जब बेहोशी टूटी, उनके सामने थे वासुकी महाराज, नागलोक के महाराज, और साथ ही वो सर्प जो उनके नाना के नाना थे। उन्होंने भीम को पहचाना और साथ ही एक ऐसा रस पिलाया अपने वरदान के साथ, जिससे भीम के अंदर आ गई हज़ार हाथियों की ताकत। लेकिन एक इंसान था, एक व्यक्ति, एक राक्षस था, जिसके पास भीम से भी ज़्यादा ताकत थी, और वो था भीम का खुद का पुत्र घटोत्कच। जानते रहिए महाभारत के ऐसे ही किस्से आगे भी मेरे साथ।
द्वितीय विश्व युद्ध, यानी कि सेकेंड वर्ल्ड वॉर की शुरुआत में जर्मनी पर एक तानाशाह, एक डिक्टेटर का राज था, जिसका नाम था एडोल्फ हिटलर, जो अपनी नाजी आर्मी के साथ पूरे यूरोप पर, पूरी दुनिया पर राज करना चाहता था। इसी के तहत 1 सितंबर 1939 को जर्मनी ने पोलैंड पर धावा बोल दिया और वहीं से शुरुआत हुई सेकेंड वर्ल्ड वॉर की। जब पूरी दुनिया के कहने पर भी हिटलर रुक नहीं रहा था तो ब्रिटेन और फ्रांस ने जर्मनी पर धावा बोल दिया और धीरे धीरे दुनिया के ज्यादातर देश इस वर्ल्ड वॉर का हिस्सा बन गए। कुछ जर्मनी के खिलाफ थे और कुछ अपनी सरजमीन को बड़ा बनाना चाहते थे, लेकिन अंत में सबको मिली सिर्फ एक ही चीज, तबाही और बर्बादी। एक बहुत ही सैड और दर्दनाक हादसा मैं शेयर करना चाहूंगा वर्ल्ड वॉर टू का, जब जर्मनी ने फ्रांस को इन्वेड किया था। एक बहुत ही ब्रूटल हरकत की गई थी फ्रांस की उन औरतों के साथ, उन लेडीज के साथ, उन महिलाओं के साथ जिनका रिश्ता था किसी भी जर्मन सोल्जर से। सभी फ्रेंच औरतों को जो किसी जर्मन सोल्जर से रिलेटेड थी उनको गंजा कर दिया गया था और पूरे फ्रांस में उनकी रैली करवाई गई थी ताकि फ्रांस वाले देख सके कि ये औरतें धोखेबाज हैं। इन औरतों ने जिन लोगों ने तुम पर कब्जा किया है उनके साथ रिलेशन रखा। सोचिए कहां का इंसाफ है। इस हद तक ब्रूटल था नाजी जर्मनी।